हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मेंन किचन आज हम बनाने वाले हैं मेथी की खस्ता और करारी पूडिया इन पूडियों को आप नास्ते में, बच्चों के लंच में या फिर अगर आप कही सफर पे जा रहे हैं तो इन्हें बना कर ले जा सकते हैं और ये खाने में बहुती खस्ता और स्वाधिस्ट होती है, तो चलिए इन्हें बनाना शुरू करते हैं तो मैथी की पूड़ी बनाने के लिए हमने 200 ग्राम मैथी ली है, इसे हमें अच्छे से धो कर काट लेना है तो मैथी को हमने अच्छे से धूख कर काट लिया है और अब हम इसमें तड़का लगाएंगे तो तड़के के लिए हमने ग्यास पे रख दी है कड़ाई और इसमें हम डाल देते हैं 2 टेबल स्पून ओल तो ओल गरम हो चुका है अब हम इसमें डाल देते हैं जीरा, कद्दुकस किया हुआ लसन, कद्दुकस किया हुआ अद्रत और कुटी हुई हरी मिर्च मिर्च को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम्या ज़ादा कर सकते हैं और आप चाहे तो इसमें लाल मिर्च भी टाल सकते हैं और इसे हमें हल्का सा भून लेना है तो ये भून चुके हैं और अब हम इसमें डाल देते हैं धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर और इसे हम इसमें मिला देते हैं अब हम इसमें डाल देते हैं मैथी और मिला देते हैं हमें इसे एक दो मिनिटी पकाना हैं, जाता नहीं पकाना है और डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा नमक अब हम कर देते हैं ग्यास को बन और इसे कटोरी में निकाल लेते हैं अब हमने यहां एक ठाली ली है और इसमें हम डाल देते हैं तो कटोरी केहू का आटा आदी कटोरी बैसन और डाल देते हैं हम इसमें थोड़ा सा नमक नमक हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमने मैथी में पहले ही नमक डाल दिया है एक चुटके हिंग अजवाइन और डाल देते हैं तड़के वाली मैथी अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है इसके साथ ही हम इसमें डाल देते हैं हरा धनिया अब हमें इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल कर इसका टाइट आर्टा गूत लेना है तो हमने इसका टाइट आर्टा गूत लिया है अब हम इसे ढग कर चार से पांच मिनिट के लिए रेस्ट करने देंगे तो डोर ने रेस्ट कर लिया है और अब हम इसकी लोईया बना लेते हैं इस तरह से हमें लोईया बना लेनी है तो लोईया बना ली है और अब हम इसे बेल लेते हैं और पूरी बनाने के लिए हमने यहां ओईल लिया है जिससे कि यह बेलते वक्ट चिपके ना जैसे हम नॉर्मल साधी पूरीया बेलते हैं वैसी हमें इसे बेल लेना है तो यह पूरी बेल लिये हमने इसे हम रख देते हैं एक ठाली में इसी तरह हम बाकी की पूरीया भी बेल लेंगे और इधर हमने तेल भी गरम होने के लिए रख दिया है तो तेल गरम हो चुका है इसे हम चेक कर लेते हैं तो तेल अच्छे से गरम हो चुका है इसमें हम पूरीया तर लेते हैं इस तरह से हम पूड़ी को दबाते हुए फुला लेंगे और दोनों साइट से फ्राइ कर लेंगे तो दोनों साइट से पूड़ी फ्राइ हो चुकी है और इसे अब हम निकाल लेते हैं ऐसे हमें सारी पूड़ी फ्राइ कर लेनी है तो ये भी दोनों साइट से फ्राइ हो चुकी है इसे भी हम निकाल लेते हैं तो शारी पूड़ी बन्हें कर तयार हैं अगर इस तरह से पूड़ी बनाते हैं तो पूड़ी खसता और कचोरियों की तरह स्वादिस्ट लगती हैं इन पूड़ीयों को आप vrai tissue के साथ चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ खा सकते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और साइड में लगे वेबल आइकन को बिताबा दीजे ताकि जब भी मैंने वीडियो डालू तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले